और मेरे चटोरों कैसे हुआ आप theater jaisi caramel popcorn घर में बनाते हैं। राउंड वैरायटी की Popcorn ली है, इसको Mushroom Popcorn भी बोला जाता है। तीन से चार जने के लिए हाफ कप Popcorn काफ़ी रहेगी। अब एक कढ़ाई गरम करते हैं, इसमें दो टेबलस्पून तेल डालकर Popcorn को फ्राई करेंगे। शुरू शुरू में इसका कलर डार्क है ना, जैसे जैसे इसको फ्राई करेंगे Popcorn का कलर लाइट हो जाता है। तेल मेरे को कम लग रहा है तो मैंने एक और टेबलस्पून इसमें तेल डाल दिया। आप ये कम तेल में भी बना सकते हो। फ्लेम को हाई रखिए, 30 सेकेंड के बाद आप देख सकते हो उसका कलर लाइट हो रहा है। अब इसको फैला देंगे और ढक्कन लगाकर Popcorn को फूटने देंगे पटाखों की तरह। आप ये एक्टिव Popcorn या नॉर्मल Popcorn से भी बना सकते हो, उसको बटरफ्लाई Popcorn बोलते हैं। वो बस टूटने का चांस रहता है जब हम लोग कैरेमल मिक्स करते हैं तो। म्यूज़िक मस्त था ना, अपनी Popcorn बिल्कुल रेडी है। ये फैंसी गोरमे Popcorn रेडी है जो प्लेन फ्लेवर की है अभी। इसमें हम लोग फ्लेवर लेके आएंगे। पहले तो इसका ढक्कन निकाल दीजिए ताकि इसमें से स्टीम निकल जाए और ये क्रिस्पी हो जाए। Popcorn तो मस्त बनी है। अभी मैं इसको दो बोल में निकाल रहा हूँ क्योंकि मेरे को है ना एक और रेसिपी बनानी थी इससे। पहले चलिए हम लोग caramel popcorn बनाते हैं। caramel popcorn बनाने के लिए एक कढ़ाई गरम करनी है और इसमें चीनी डालेंगे Popcorn से डबल। क्योंकि मैंने आधी Popcorn हटा दी थी, मैंने हाफ कप ही इस्तेमाल करी है। आप चीनी की जगह गुड़ भी ले सकते हो। चीनी या गुड़ टोटल में 1 cup आप इस्तेमाल करिए। इसको फैला देंगे, फ्लेम को हाई रखना है और कुछ नहीं करना है, अपना ध्यान रखना है क्योंकि उबलते पानी से ज़्यादा गर्म होने वाला है ये कैरेमल और अगर लग जाएगी हाथ में तो भयानक जलेगा, इसलिए आपको बारी बार बोल रहा हूँ ध्यान रखने के लिए। शुरू में हम लोग फ्लेम को हाई रखेंगे, इसका कलर हम लोग को येलो करना है। जब चीनी धीरे धीरे पिघलने लग जाती है तब आप चलाना स्टार्ट कर दीजिए और अगर चम्मच में चिपक रही है चीनी के दाने तो चाकू से उसको हटा सकते हैं। ये स्टेप में आप फ्लेम को मीडियम कर दीजिए ताकि सारी चीनी एक साथ इवनली मेल्ट हो जाए। जब चीनी मेल्ट हो जाती है और ये येलो कलर की होने लगती है तब हम लोग फ्लेम को लो कर देंगे। ये टाइम पे एक टेबलस्पून Butter डालना है और दो चुटकी नमक। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को अभी लो रखना है, इसको लगातार चलाना है जब तक कैरेमल से बबल्स ना आने लग जाए। बबल्स ज़्यादा आ गए तो कैरेमल कड़वा हो जाएगा पूरा, इसलिए आपको स्टेप फटाफट करना है। पहले ही आप वन एट टीस्पून Baking Soda या खाने का सोडा भी निकाल कर रखिएगा। ये दो चुटकी खाने का सोडा है।
देखिए कैसे बीच में छोटे-छोटे बबल्स आ रहे हैं। अब फटाफट से गैस बंद कर देंगे। इसमें Baking Soda डालना है, लगातार चलाएंगे। ये स्टेप भी ध्यान से करना है, बहुत फोम आता है इसमें से। और अब ये बिल्कुल रेडी है कैरेमल हम लोग का। इसमें Popcorn डाल के अच्छे से मिक्स करना है। शुरू शुरू में लगता है कि Popcorn में कोटिंग ही नहीं हो रही है, एक मिनट के आसपास लगेगी, लगातार चलाते रहिएगा नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, ताकि सारी Popcorn में कोटिंग हो जाए। अपनी caramel popcorn रेडी है, लेकिन इसमें हाथ मत लगाना, बहुत ज़्यादा गर्म है अभी ये। इसको कोई बड़ी थाली या परात में निकाल देंगे और चम्मच या कांटे से थोड़ा सा फैलाना है ताकि ये एक साथ ठंडी हो जाए। 10 से 15 मिनट लगेगी इसको ठंडा होने में और सेट होने में। उसके बाद ये क्रिस्पी हो जाते हैं बिल्कुल। आपको मैं ये 10 मिनट के बाद दिखा रहा हूँ, थोड़े बहुत आपस में चिपक गए हैं लेकिन आसानी से अलग-अलग हो जाएंगे। ये अपनी theater jaisi caramel popcorn बिल्कुल रेडी है। जो मैंने Popcorn बचाई थी आधी, उससे मैंने मसाला Popcorn बनाई थी, उसकी रेसिपी मैं आपको कोई और दिन दिखाऊंगा, एक दो रेसिपी और के साथ। मूवी थिएटर तो हम लोग जा नहीं रहे हैं, वहाँ से अच्छी आपको ये Popcorn लगेगी, ट्राई ज़रूर से करिएगा, एकदम ताज़ा फ्लेवर आता है। मिलता हूँ जल्द एक और वीडियो के साथ। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक बटन, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक बटन, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा।